शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
आज की ताजा खबर, आज की ताजा खबर। हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ म्यूजिक कंपोजर रजत वर्मा खून के इल्जाम में गिरफ्तार। रजत वर्मा खून के इल्जाम में गिरफ्तार। आज की ताजा खबर, आज की ताजा खबर। हिंदुस्तान के मशहूर मारूफ म्यूजिक कंपोजर रजत वर्मा खून के इल्जाम में गिरफ्तार। आज की ताजा खबर, आज की ताजा खबर।
रजत वर्मा अरेस्टेड, शीतलपुरी के खून के इल्जाम में।
साहब यकीन नहीं आता, इतना बड़ा म्यूजिक कंपोजर और खून के इल्जाम में गिरफ्तार।
अजीब बात है, ऐसा कैसे हो गया?
आज विश्वविख्यात म्यूजिक कंपोजर रजत वर्मा को पूना में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। उन पर आरोप है कि वे अपने शो की मुख्य अभिनेत्री शीतलपुरी को गोली मारकर अमेरिका से चुपचाप हिंदुस्तान वापस भाग आए थे।
इंस्पेक्टर साहब सुनिए, इंस्पेक्टर साहब, मैं इनकी पत्नी हूँ मुक्ता वर्मा। मुझे इनसे जरा बात करने दीजिए प्लीज। रजत, मेरे बार बार कहने के बावजूद तुमने अपनी जबान नहीं खोली, और जानते हो आज तो मुझे तुम्हारे खिलाफ गवाही देने के लिए समन्स तक मिल गया है। प्लीज रजत, अपनी बेगुनाही के बारे में कुछ तो कह दो, कह दो तुमने कुछ नहीं किया, बोल दो कुछ, अभी वक्त कम है।
एक्सक्यूज मी, इससे आगे आप नहीं जा सकते। चलिए।
रजत।
मिसेस रजत वर्मा, आपकी रिक्वेस्ट पर अदालत ने आपको जरूरत से ज्यादा वक्त दिया है, इसलिए ताकि आप अपने पति के मुंह पर लगे हुए ताले को खुलवा सकें। मगर अफसोस, आप नाकामयाब रहीं। जानती हैं क्यों? इसलिए कि आपके पति ने इतना संगीन, इतना काला जुर्म किया है कि जिसे लाख सफाइयां देने के बाद भी सफेद नहीं किया जा सकता। आपके पति महज कातिल ही नहीं, बल्कि ऐसे संगदिल खूनी हैं जिसने किसी दिमागी खलल या जुनून की वजह से शीतलपुरी का खून नहीं किया, बल्कि कानून की आंखों में धूल झोंकने के लिए ऐसी स्कीम भी बनाई जिसके जरिए बिना किसी के हाथ पड़े उस लड़की को अपने रास्ते से हटा दें जिससे ये ऊब चुके थे।
वकील साहब, आप मेरे पति के चरित्र पर लांछन लगा रहे हैं।
चरित्रहीन का कोई चरित्र नहीं होता मिसेस वर्मा। और शीतलपुरी ही क्या, आपका पति तो तीन तीन लड़कियों की जिंदगी से खेल चुका है और उनमें से एक आप भी हैं।
Your honour,
कह दीजिए कि ये झूठ है, कह दीजिए कि इसने आपकी जिंदगी को बर्बाद नहीं किया, कह दीजिए कि यह भी झूठ है कि इसने तुलसी नाम की लड़की को कहीं का नहीं छोड़ा।
Your honour, मेरी जाती जिंदगी पर छींटाकशी करने का वकील साहब को कोई हक नहीं है।
I am sorry, मामले की तह तक पहुंचने के लिए यह जरूरी है कि आप प्रोसिक्यूशन के हर सवाल का जवाब दें।
लेकिन मैं रजत जी की पत्नी हूँ, उन्हें चाहती हूँ, उनसे बहुत प्यार करती हूँ। मैं उनके बारे में कुछ,
आप इस वक्त उनकी पत्नी नहीं बल्कि सिर्फ एक गवाह हैं जिसने गीता पर हाथ रखकर सच बोलने की कसम खाई है। और मुझे विश्वास है कि आप इस सच को स्वीकार करेंगी कि शीतल और आपके अलावा तुलसी भी आपके पति की जिंदगी में आई थी। कह दीजिए कि यह भी झूठ है।
ये सच है।
मगर
उतना ही जवाब दीजिए मिसेस वर्मा जितना पूछा जाए। और यह भी याद रखिए कि डॉक्टरों के मुताबिक आपके पति ने शीतलपुरी को एक ऐसी जिंदा लाश बना के छोड़ दिया है जो कभी होश में नहीं आ सकती।
क्या सबूत है आपके पास इस बात का कि शीतलपुरी की यह हालत मेरे पति ने ही की है?
इसका सबूत मेरे सवालों और आपके जवाबों में छुपा हुआ है। मिसेस वर्मा, मुझे यकीन है इस बात का कि आप इस सच को नहीं झुटलाएंगी कि आप एक करोड़पति बाप की बेटी हैं और उनकी मर्जी के खिलाफ अपने झूठे प्रेम जाल में फंसाकर रजत वर्मा आपको बंबई भगा कर ले गए थे।
ये झूठ है, सरासर गलत है।
तो सच क्या है?
सच सिर्फ ये है कि मेरे पिता हम दोनों की शादी नहीं होने देना चाहते थे और मैं रजत से बेइंतहा प्यार करती थी।
कह दे जमाने से, कह दे वे कह दे, कह दे जमाने से, कह दे वे कह दे मैंने कर ली, वे कर ली मोहब्बत कर ली। कह दे तेरे प्यार के सागर से, तेरे प्यार के सागर से मन की गागर भर ली। कह दे जमाने से, कह दे वे कह दे, कह दे जमाने से, कह दे वे कह दे मैंने कर ली, कर ली मोहब्बत कर ली। कह दे तेरे प्यार के सागर से, तेरे प्यार के सागर से मन की गागर भर ली। कह दे जमाने से, कह दे वे कह दे मैंने कर ली, कर ली मोहब्बत कर ली। कह दे।
मरना।
बदनामी से अब क्या डरना, बदनामी ये अपने सर ली, कर ली कर ली मोहब्बत कर ली।
कह दे जमाने से कह दे, वे कह दे मैंने कर ली, कर ली मोहब्बत कर ली, कह दे। क्या करते हैं, क्या कहते हैं, जब दिल लेते हैं दिल देते हैं। क्या करते हैं, क्या कहते हैं, जब दिल लेते हैं दिल देते हैं।
लोग कसम रब की लेते हैं, मैंने तेरी कसम तेरी कसम मेरे दिल भर ली, कर ली कर ली मोहब्बत कर ली।
कह दे जमाने से कह दे, वे कह दे मैंने कर ली, कर ली मोहब्बत कर ली, कह दे। तेरे प्यार के सागर से,
तेरे प्यार के सागर से मन की गागर भर ली। कह दे जमाने से कह दे, वे कह दे मैंने कर ली, कर ली मोहब्बत कर ली, कह दे।
गीता, गीता, गीता जल्दी आओ।
अरे ऐसे क्यों चिल्ला रहे हैं?
देखो देखो देखो,
क्या हो गया? आखिर ऐसी क्या परेशानी है?
जानती हो तुम्हारी लाडली भतीजे ने क्या गुल खिलाए?
जी,
वो घर से भाग गई है उस लुच्चे लफंगे पेटी मास्टर के साथ। उफ, ना काट के रख दी इस लड़की ने।
लेकिन भाई साहब, रजत ऐसा नहीं है जैसे आप समझते हैं।
हाँ हाँ, तुम्हारी वजह से आज ये दिन देखने को मिला। बार बार चली आती थी आश्रम से उसे शह देने के लिए। लो पढ़ो इसे।
प्यारे पापा, हर बेटी की तरह मैं भी पिता का आशीर्वाद लेकर पति के घर जाना चाहती थी, लेकिन अफसोस मेरा चुनाव आपकी पसंद न बन सका। फिर भी मुझे विश्वास है एक दिन आप ही ये कहेंगे कि रजत को पति के रूप में पाना मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य था।
बहुत बहुत बधाई हो रजत जी।
नमस्ते।
वाह वाह, वेल डन भाई रजत साहब, हमें तो उम्मीद ही नहीं थी कि आप हमारी इस इंपोर्टेड पॉप सिंगर को इतनी बेहतरीन क्लासिकल डांसर बना सकते हैं।
नहीं शफी साहब, इन तारीफों का असली हकदार मैं नहीं, मुक्ता जी, हमारी धर्मपत्नी, हमारी इंस्पिरेशन, हमारे जीवन का सुर। सच मानिए, स्ट्रगलिंग पीरियड में अगर इनका सहारा ना होता तो हम कहीं भटक गए होते।
भाई वाह, बड़े खुशकिस्मत हैं आप जो ऐसा हमसफर मिला। भाभी जान, अपने जैसा कोई दूसरा पीस आपको नजर आए तो इस खानदानी कुंवारे को फौरन खबर कर दीजिएगा। <laughs>
मजाक छोड़िए शफी साहब, लेकिन ये बात सच है कि आप ही वो प्रमोटर हैं जो इन्हें चांस देकर पहली बार इंटरनेशनल अरीना में उतार रहे हैं।
भाई हमें तो पूरी उम्मीद है कि तुम्हारे शोज अमेरिका वालों के दिल और जेबें दोनों लूट लेंगे। पर सुनो, पैसों की वजह से कोई कमी न रहने पाए, दिल खोलकर खर्चा करो, दिल खोलकर।
Thank you.
आज मैं बहुत खुश हूँ।
अरे पार्वती तुम?
अरे जी क्या बात है, अब तक घर क्यों नहीं गई?
जी चली गई थी, फिर से आई हूँ मालकिन।
क्यों?
वो
हाँ?
रजत तुम कपड़े बदलो, मैं अभी आती हूँ।
क्यों क्यों क्यों?
जाओ ना, मैं बात करके आती हूँ।
अच्छा ओके।
अब बोलो क्या बात है? ये क्या?
अरे तो इसमें घबराने की क्या बात है? 7 साल बाद तुम्हारी बेटी पढ़ लिख कर घर आ रही है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। हाँ?
7 साल पहले आपने तुलसी को इतना सा देखा था मालकिन, आप सोच भी नहीं सकती इन 7 सालों में भगवान ने उसे कितना रूप दे दिया है। मैं परसाल ही उसे मिलकर आई हूँ।
अरे तो इतनी खूबसूरत बेटी की माँ को तो और भी खुश होना चाहिए। तुम तो फिजूली में परेशान हो रही हो।
लेकिन मालकिन, जिस बस्ती में गुंडों बदमाशों का राज हो, वहाँ जवान लड़कियों के माँ बाप खुश कैसे रह सकते हैं?
ओह समझी। तुलसी कल आ रही है ना?
हाँ।
तो तब तक कुछ न कुछ रास्ता जरूर निकालेंगे।
अच्छा,
तुम चिंता मत करो। लो आराम से सो जाओ।
अच्छा मालकिन।
बताना उसकी अम्मा को कि यहाँ की रस्म के मुताबिक लौंडिया का पहला भोग हमको ही लगेगा।
ये भी कोई कहने बताने की बात है उस्ताद? इस बस्ती का दस्तूर सब जानते हैं। वैसे वो साली जब तक जानेगी समझेगी यहाँ का रंग ढंग, तब तक वो दूसरी थाली रखी है लगी लगाई।
कौन?
वही रघु की लौंडिया उस्ताद। हम तो जमा कर चौकड़ी भी लगाए हैं उसके दरवाजे।
अरे अब निकलेगी भी या अंदर ही रहेगी? मुझे देर हो रही है।
तो तू जा ना अम्मा।
अरे वाह, ऐसे कैसे जाऊं? तू बाहर तो आ, तुझे आंखों से देख लूं, तसल्ली कर लूं, तब जाऊं।
क्यों, हो गई ना तसल्ली? अब तो खुश?
<laughs> अरे खुश तो हूँ, लेकिन तूने ये क्या नाटक किया है?
किया नहीं, करना पड़ा है <laughs> तेरी और मालकिन की खुशी के लिए। वैसे हम किसी से नहीं डरते। अरे देखे तो सही कोई हमें, आंखें बाहर ना निकाल दे तो हमारा नाम भी तुलसी नहीं।
हाँ हाँ मालूम है, बड़ी झांसी की रानी है ना तू।
हाँ? अरे लेकिन
कौन?
मैं संतोदाई।
आओ संतोदाई।
अरे कुछ सुना तूने?
क्या?
आज तो रघु के घर पे भी चौकड़ी लग गई, खूब रोना धोना मचा हुआ है।
अरे रे, ये तो बहुत बुरा हुआ। रघु बेचारे का तो कोई रिश्तेदार भी नहीं है जहाँ लड़की को भेज दे। सत्यानाश हो इन चौकड़ी लगाने वालों का।
ये चौकड़ी क्या होती है?
अरे ये कौन है?
ये मेरी लड़की है, कल ही आई है।
लड़की? <laughs> चलो अच्छा, देखने सुनने में मामूली है, नहीं तो तेरी भी रातों के नींद उड़ जाते हैं। अच्छा चलती हैं, मैं तो यूं ही चली आई कि तुझे बता दूं मोहल्ले में आखिर हो क्या रहा है। अच्छा। <laughs>
अम्मा, ये औरत कह रही थी नुक्कड़ वाले रघु काका के घर चौकड़ी लग गई है। ये चौकड़ी होती क्या है?
एक घर और बर्बाद हुआ बस्ती का।
क्या मतलब?
अरे क्या बताऊं तुझे, बस्ती के गुंडों को जैसे ही पता चलता है कि फलाने घर की लड़की जवान हो गई है, तो बस उस दरवाजे पे आके निशान लगा जाते हैं कमबख्त। और जिस दरवाजे पर चौकड़ी का मनहूस निशान लग जाता है, उसका मतलब या तो घर वाले अपनी लड़की गुंडों को सौंप है, नहीं तो वो लोग खुद आकर उसे उठा ले जाते हैं।
यहाँ पुलिस वुलिस का कोई कायदा कानून नहीं चलता?
अरे कैसा कानून, एक बार की थी रफट एक बस्ती वाले ने, लौट के आया तो देखा बेचारी की खोली भस्म कर दी थी इन बदमाशों ने। अरे इन गुंडों से पार पाना आसान नहीं।
वाह जी वाह, अच्छी दादागिरी है। अरे हम तो वैसे।
चुप, बड़ी आई हम तो हम तो। देख फिर से कह देती हूँ, यहाँ रहना है तो मुंह बंद और अपने काम से काम। हाँ मैं जा रही हूँ। और सुन, चुपचाप कुंडी चढ़ा के बैठी रही हो घर में, समझी?
हाँ? हाँ समझी।
रघु की लड़की को लेकर ही जाएंगे।
हाँ गुरु, छोड़ना नहीं है।
हाँ।
अबे और हो गए बच्चे, दरवाजा खोल।
अबे लाता है बाहर या हमारे अंदर।
आप सबके आगे हाथ जोड़ता हूँ साहब जी, ले देखा मेरी एक ही बेटी है, हम बर्बाद हो जाएंगे, हम पर दया करो साहब जी, हम पर दया कीजिए साहब जी।
अब मैं दया करूं? उठा साली को।
नहीं। जान प्यारी है तो छोड़ दे इसे, वरना एक एक को पानी पिलाकर छोड़ेंगे। हाँ।
अरे ओ चंबल की रानी, पहले अपना जलवा तो करा।
<laughs> अरे जलवा ही करना है तो आहिस्ता आहिस्ता कर जालिम। हाय, तो थाम ले जिगर और हो जा तैयार। तो ये देख मेरी पायल और ठुमका, देखा? और ये देख मेरा झुमका, और ये देख मेरी कमर।
हाय तेरा जलवा।
आय हाय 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 हाय, थाम के रह गया ना जिगर। <laughs> अरे अब होश में आ जा मुर्दार, और देख मेरी पिछाड़ी।
अब और मत तरसा मेरी जान, अब जलवा तो दिखा।
अच्छा तो ये ले, कर ले भरपूर जलवा।
हाय,
ना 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 ना, ठंडी सांसें मत छोड़ राजा।
तो फिर आजा।
अच्छा। <laughs> ले, मैं आ गई। अब थाम ले ये मेरा सोने जैसा हाथ। छी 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 छी, ये तो साला फोकल निकला। आओ मेरे चुन्नू मुन्नू, आओ। ये लो, और करो जलवा, हराम खोरो तेरी तो। ये ले। तो हरामी के पिल्लो, कुत्तों की दुमो, बोलो तुम्हारे साथ क्या सुलूक किया जाए? मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए?
छोड़ दिया जाए।
छोड़ दिया जाए? अच्छा, अरे तेरी तो, आजा। ये देखा कितना पानी है मेरे पास पिलाने को, और पिएगा? नहीं? तेरे साले प्यासा मर। और कोई है? कान खोलकर सुन ले, तू जिसका कुत्ता है ना, कह देना उससे कि तुम लोगों में से फिर कोई इधर नजर आया तो जिंदा नहीं बचेगा, समझा? अब जा, भाग भाग यहाँ से। अरे तुम लोग खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो मेरा? उठाओ एक एक को और फेंक दो बस्ती से बाहर, चलो।
हाँ भाई चलो चलो, उठाओ सबको, उठाओ उठाओ, इसको उठाओ, उठाओ इसको, बस्ती के बाहर इसको उठाओ, उठाओ, और उसको उठाओ, उठाओ उठाओ, और बाहर चलो चलो चलो, जल्दी करो जल्दी करो।
अरे वो कहाँ गई?
अरे हाँ, जाने कौन थी, कहाँ से आई, कहाँ गायब हो गई।
अरे माँ, तू आ गई? आ, बैठ बैठ, तू थक गई होगी।
हाँ। अरे अरे आज तुझे कुछ पता है आज बाहर क्या हुआ?
हमें क्या पता, हम तो कुंडी बंद किए बैठे थे।
अरे आज तो गजब हो गया। वो रघु के घर चौकड़ी लगा गए थे ना गुंडे।
हाँ हाँ, तो ले गए उनकी लड़की को?
अरे नहीं रे, गुंडे तो आए थे, मगर ऐन वक्त पर जाने कहाँ से एक लड़की बिजली से आई और देखते ही देखते सारे गुंडों की छुट्टी कर गई।
अय्या, अकेली लड़की थी?
अरे मैं तो कहती हूँ उस लड़की जैसी बहादुर अगर दो चार हो जाए ना हमारी बस्ती में, फिर किसी की हिम्मत नहीं जो ऐसी मनमानी यहाँ करे।
अरे जा माँ, दूसरों की लड़कियों को बहादुरी सिखाती है और अपने से कहती है काली पीली होकर घर में बैठी रहे।
क्या करूं बेटी, मैं तेरी माँ हूं ना, और फिर मेरा क्या, मालकिन को भी तेरी बड़ी फिक्र रहती है। अरे हाँ देख तो, मालकिन ने तेरे लिए भेजी है, देख कैसी है।
हाँ। <laughs> साड़ी ही क्या, हमारी मालकिन भी बहुत अच्छी है। लेकिन अम्मा, इस तरह से आखिर कब तक हम उनके एहसान लेते रहेंगे? अब हम भी पढ़ लिख गए हैं, हमारा मन भी करता है कि नौकरी करें, कमाएं और मालकिन के एहसानों को धीरे धीरे उतार दें।
नहीं बेटी, कुछ एहसान ऐसे भी होते हैं जो कभी नहीं उतारे जा सकते। तो नहीं समझेगी।
अम्मा, तेरी ये बात तो हम बचपन से सुनते आए हैं, लेकिन जब भी हमने उन एहसानों के बारे में जानना चाहा, तूने ये कह के टाल दिया कि अभी तू बहुत छोटी है। ए अम्मा, देखना अब तो हम कितने बड़े हो गए। अब तो बता देना वो सारी बातें मेरी अच्छी अम्मा। अरे तू रो रही है? जाने दे अम्मा, हमें कुछ नहीं पूछना, हमने फिजूल ही तेरा दिल दुखा दिया, माफ कर देगी ना अम्मा?
नहीं मेरी बच्ची, आज या कल ये सारी बातें तुझे बतानी ही थी। आज तुझे उन सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे जो बचपन से तेरे दिल में है। बेटी, तेरा बाप पक्का जुआरी और शराबी था।
तुलसी कहाँ है? बता, तुलसी कहाँ है? मैं पूछता हूँ, बताते कि नहीं तुलसी कहाँ है?
तुलसी मेरे पास है।
चुप। और सुन लो, उसका तुम्हें साया भी देखने को नहीं मिलेगा।
ओ मैम साहब, मालकिन वालकिन होगी इस बुड्ढे की, अपन के कुछ नहीं। हाँ, सीधे साधे तरीके से लौंडिया को हमारे हवाले करो, अपन उसका सौदा कर चुका है 5000 रुपए में।
अरे ऐसा जहर मत उगल रहे, मैं तेरी घरवाली हूँ, तू चाहे मुझे मार पीट ले, मैं उफ भी नहीं करूंगी, मगर अपनी बेटी
पार्वती,
अरे चुप, थोड़ी देर मौज मजे के लिए मांग में सिंदूर भर दिया तो मैं तेरा पति हो गया, और खेल खेल में लौंडिया पैदा हो गई तो मेरी बेटी
तो।
चुप करो।
हो गई।
तुम इंसान नहीं जानवर हो, जानवर। पार्वती, इसके सामने गिड़गिड़ाने की कोई जरूरत नहीं। चलो घर चलो।
ओ मैम साहब, या तो लौंडिया को मेरे हवाले करो या 5000 रुपया। कितना? 5000 रुपया।
लड़की तो तुम्हें नहीं मिलेगी। ये लो, ये बेचकर शायद तुम्हें 5000 से ज्यादा ही मिलेंगे। चलो पार्वती।
ठीक है ठीक है, अपना हिसाब चुकता मैम साहब। हैं?
कहने वाले बहुत होते हैं, निभाने वाले बहुत कम। लेकिन मालकिन ने जो उस रोज कहा वो आज तक निभा रही है।
आज हमने जाना, अगर मालकिन न होती ये शरीर शरीर नहीं मिट्टी होता। जाने कहां कहां किन किन पैरों के नीचे रोंदा जाता।
हाँ बेटी, मगर भगवान के खेल भी निराले हैं। जिसे इतना बड़ा दिल दे दिया उसी की गोद भरना भूल गए।
हम समझे नहीं अम्मा। हाँ मालकिन, अरे हम तुलसी।
तुलसी? अरे तू तो पहचानी ही नहीं जाती।
क्या करें, आपकी और अम्मा की बात तो माननी थी ना।
अच्छी लड़की, बड़ों का कहना मानती है।
कहना मानते भी हैं और मनवाते भी हैं। <laughs> मालकिन जी अब देख लीजिएगा ये भगवान जी हमारा कहना कैसे मानते हैं।
अच्छा, तो क्या मनवाना है तुझे भगवान से?
यही कि हमारी मालकिन की सूनी को जल्दी से जल्दी भर जाए।
फिर तो भगवान तेरी ये बात नहीं मानेंगे।
अरे कैसे नहीं मानेंगे, हमने तो इनसे वचन भी भरवा लिया है, पूरा तो इन्हें करना ही पड़ेगा।
मालकिन, अगर भगवान ने हमारी बात मान ली तो आप हमें क्या देंगी?
तू नहीं समझेगी तुलसी।
लेकिन मालकिन, ये तो हमारी बात का जवाब हुआ नहीं।
अगर तेरी बात सच हो गई ना तो मेरा सब कुछ तेरा तुलसी, जो चाहे ले लेना।
जो चाहे नहीं, हमें तो बस ऐसे कंगन चाहिए, बिल्कुल ऐसे। देंगी ना?
हाँ। आज मंदिर में तुलसी मिल गई। सच बड़ी प्यारी लड़की है। पता है भगवान से हमारे लिए वो क्या मांग रही थी?
क्या?
बच्चा। लो प्रसाद खा लो। अरे पीछे हाथ में क्या है?
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं? बताओ।
नहीं नहीं नहीं, अरे इसे तुम्हें अभी तक संभाल के रखा हुआ है।
अरे दिख। क्या करूं रजत, बहुत कोशिश करती हूँ लेकिन ये सपना मुझसे जुदा ही नहीं होता।
जुदा होना भी नहीं चाहिए। अरे देखना, एक दिन ये सपना तुम्हारे आंचल में होगा, हमारी बाहों में होगा।
मुझे बहलाओ मत, मैं जानती हूँ तुम्हें बच्चों से कितना प्यार है। सिर्फ मेरे कारण तुमने अपनी चाहत को कभी जाहिर नहीं होने दिया। रजत, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। तुम दूसरी शादी कर लो रजत।
तुमने जो कहा है तुम उसका मतलब जानती हो मुक्ता। तुम्हें याद हो या ना हो, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है जब तुम पहली बार इस बेडरूम में आई थी तो तुमने कहा था ये कमरा मेरा मंदिर है और तुम उसके देवता हो रजत। और इस पवित्र जगह को अगर किसी ने गंदा करने की कोशिश की तो मैं उसे कभी माफ नहीं कर सकूंगी। तुम्हें याद है?
मुझे सब कुछ याद है।
सब कुछ याद है ना? इससे पहले कि तुम अपना स्टेटमेंट बदल लो, जल्दी से अपनी मोहर लगा दो।
मोहर?
हाँ, नहीं समझी? बुद्धू, एकदम बुद्धू।
Aunty, Geeta aunty, ओह कितना अच्छा किया तुम आई, मैं तुम्हें बहुत याद कर रही थी।
Hello बेटे। सच?
अब देखो हफ्ता भर से पहले जाने नहीं दूंगी।
हफ्ता भर? मुझे तो दम भर की फुर्सत नहीं है। कल आश्रम का एनुअल डे है, मैं तो बस पूना जाते में थोड़ी देर के लिए रुक गई हूँ।
तो तुम आई कहाँ से हो?
दिल्ली से भैया का मैसेज है,
पापा का मैसेज?
तेरे पापा ने तुझे बुलाया है।
पापा ने मुझे बुलाया है? क्या मजाक करती हो आंटी, मैं तो पापा को हमेशा के लिए नाराज कर चुकी हूँ।
अरे नहीं, यही सब बताने के लिए मैं यहाँ आई हूँ। तेरे पापा बिल्कुल बदल गए हैं। जैसे ही पिंकी के रिश्ते की बात चली,
पिंकी का रिश्ता?
लड़का इंजीनियर है, घर वाले भी खासे रईस हैं, पर जानती है भैया ने क्या कहा? बोले रजत को पसंद करके मुक्ता ने मेरी पसंद को बिल्कुल गलत साबित कर दिया। अब जब तक मुक्ता ही आकर लड़के को अप्रूव नहीं करती, मैं ये रिश्ता पक्का नहीं करूंगा। अरे क्या हो गया तुझे?
यह सब बताकर तुमने मेरे दिल का बोझ हल्का कर दिया आंटी। ऐसा करते हैं, तुम और मैं दोनों दिल्ली जाकर सारा फाइनल कर देते हैं।
नहीं मुक्ता, शादी ब्याह के शुभ काम में मेरा होना ठीक नहीं।
क्यों गीता आंटी?
तलाक लेकर मैंने अपने ही हाथों अपना सुहाग खो दिया।
आंटी
अब अंदर भी चलोगी या यहीं खड़ा रखोगी?
पूरा एक हफ्ता।
मेरी राय में तुम और रजत कल ही दिल्ली चले जाओ।
आंटी, रजत का जाना तो मुझे मुश्किल लग रहा है, एक बहुत बड़े शो की तैयारी में लगा हुआ है। लेकिन मैं फिर भी बात करके देखती हूँ, chances are very rare.
अच्छा,
Parvati,
नमस्ते जी।
कैसी हो पार्वती?
अच्छी हूँ।
पार्वती इन्हें गेस्ट रूम में ले जाओ।
हाँ
गीता आंटी तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं इन्हें लेकर आती हूँ, नाश्ता साथ में करेंगे।
अच्छा।
<laughs> आइए। चलिए जनाब।
अरे ये क्या कर रही हो? देख नहीं रहे कि हम रिहर्सल कर रहे हैं?
रिहर्सल का वक्त अभी हुआ नहीं है, नहाए नहीं, पेपर नहीं पढ़ा और सीधा पहुंच गए अपनी सौतन के पास।
शीतल जानती हो ये सौतन किसे कहती है? जानो।
<laughs> माफ कीजिएगा शीतल जी, सिर्फ रात के 9 बजे से लेकर सुबह के 9 बजे तक का वक्त मेरे हिस्से में आता है, बाकी सारा वक्त ये और इनकी सौतन। चलो उठो, चाय गीता आंटी के साथ पियेंगे।
मेरी चाय। गीता आंटी?
हाँ अभी अभी।
वो कब आई? मिल के आता हूँ।
हाँ ठीक 9 बजे, उससे 1 मिनट भी पहले नहीं। आप कुछ लेंगे ठंडा गरम? श्योर?
जी कुछ नहीं, No thanks.
कुछ तो पीजिए।
Excuse me.
सौ तन 9 से 9 तक। समझती है मैं बेवकूफ हूं, मखमल में लपेट कर मारेगी तो मैं समझूंगी नहीं। लेकिन मिसेस रजत वर्मा, तुम्हें पता नहीं है कि तुम शीतलपुरी से टकराई हो। एक दिन ऐसे तेरे मियां को छीन कर ले जाऊंगी तुझसे, फिर उम्र भर घड़ी देखती रहना 9 से 9 तक।
देखो भाई, मेरा आना तो बहुत मुश्किल है।
हाँ, मुक्ता कह रही थी तुम बहुत बिजी हो, ऐसा करो तुम मुक्ता को ही भेज दो, हो सके तो कल ही।
Sugar please. हाँ आंटी, इसका जाना बहुत जरूरी है क्या?
देखो आप कुछ नहीं, मैं तो जा रही हूँ। पार्वती।
जी मालकिन।
देखो भाई, मैं तो अपने मैके जा रही हूँ। अब ये घर और ये तुम्हारे साहब तुम्हारे हवाले। तुम तो इनके रंग ढंग अच्छी तरह से जानती हो ना। <laughs> कल से तुम्हें सुबह शाम नहीं सारे दिन यहाँ रहना पड़ेगा।
सारे बस्ती वालों, आज बसंत पंचमी का त्योहार है। आज के दिन ऐसा गाना बजाना होना चाहिए, ऐसा हंगामा होना चाहिए कि।
खामोश! बंद करो ये तमाशा। लगता है तुम लोग बांके को भूल गए कि उसके आदमियों पे हाथ उठाने की हिम्मत की। <laughs> तुम सबको तो मैं बाद में देख लूंगा, पहले मुझे वो चूहिया चाहिए जो साली अपने आप का अमिताभ बच्चन समझती है। कहां है वो हरामजादी?
भगवान कसम बाके उस्ताद, हम लोग तो खुद हैरान है कि वो लड़की कौन थी। आंधी की तरह आई और तूफान की तरह गायब हो गई।
चुप! अबे देखा कहां है तूने आंधी तूफान?
नहीं मालूम है।
लेकिन अगर उसका पता ठिकाना नहीं बताया तब दिखाऊंगा तुझे आंधी तूफान।
बाके उस्ताद, नहीं मालूम।
शमशान बना दूंगा इस जगह को, शमशान। क्या नाम है उसका बताओ, कौन है वो? ठीक है, नहीं बताओगे हाँ तो सबसे अलग अलग पूछना पड़ेगा। बोल, कौन है?
मुझे नहीं मालूम।
क्या नाम है उसका?
नहीं मालूम है मुझे।
नहीं मालूम?
नहीं। मुझे छोड़ दो।
बोल,
मुझे नहीं मालूम उस्ताद, नहीं मालूम है मुझे।
नहीं मालूम? आहा, तुझको तो जरूर पता होगा जानी। है? नहीं पता? बोल, नहीं पता? सच नहीं पता?
नहीं।
हरामजादो, मुझे उस कुतिया का नाम बता दो वरना।
मेरा नाम तो पूछेगा, तो अपना भूल जाएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। जा जा अब जा घर जा वरना तू मुफ्त में मारा जाएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। जा जा अब जा घर जा वरना तू मुफ्त में मारा जाएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। देखूं तेरा जोर जरा, देखूं तेरा जोर जरा, जोर लगा कुछ और जरा। लोग तमाशा तो देखें, नाच तू बन के मोर जरा, नाच तू बन के मोर जरा। तब तब तौबा करेगा तू, तब तब तौबा करेगा तू, जब जब याद ये आएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। जा जा अब जा घर जा वरना तू मुफ्त में मारा जाएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। ऐसा सबक सिखाऊंगी तुझको याद मैं आऊंगी। ऐसा सबक सिखाऊंगी तुझको याद मैं आऊंगी। तेरे हाथों में अपनी चूड़ियां पहनाऊंगी। शर्म के मारे फिर घर से तू, शर्म के मारे फिर घर से तू बाहर ना आएगा। मेरा नाम तू पूछेगा तो अपना भूल जाएगा। जा जा अब जा घर जा वरना तू मुफ्त में मारा
अरे ये क्या हो गया? देखो जरा। अरे पार्वती बेहोश हो गई। अरे देखो जल्दी से। अरे कृष्णा जल्दी से डॉक्टर को बुला के ला तू जल्दी।
अम्मा, अम्मा,
तुलसी, वो तू ही थी ना?
लेटे रहे अम्मा, डॉक्टर ने आराम करने को कहा है।
हाँ? डॉक्टर को क्या पता मेरे रोग का कारण मेरी बेटी ही है। बता तो सही, क्यों अपनी जान देने पर तुली है? जानती है ना, तुझे छोड़ मेरा इस दुनिया में और कोई नहीं है।
तो हमारा भी और कौन है तेरे सिवा? अगर तुझे कुछ हो गया तो अम्मा।
तुलसी, अगर तू चाहती तेरी अम्मा थोड़े दिन और जिए तो मुझे वचन दे, आइंदा ऐसा कभी नहीं करेगी। इस काले रंग को शरीर से कभी नहीं हटाएगी।
ठीक है अम्मा, दिया वचन। अब ये सारी चिंता विंता छोड़कर तू आराम कर बस।
तुलसी मेरी बच्ची।
तुम जानते हो रजत, अगर जाना जरूरी नहीं होता तो मैं तुम्हें अकेला छोड़कर कभी जाती?
अगर हमारा शो ना होता तो हम तुम्हें अकेला जाने देते।
लेकिन तुम घबराओ नहीं, अपने टेप रिकॉर्डर पर ना मैंने कुछ खूबसूरत धुनें टेप करके रखी हैं। जब भी तुम्हें मेरी याद आए ना, उन्हें सुन लेना, मैं झट से पास आ जाऊंगी।
सच? हाँ?
मुझसे बैर लेने वाली मुक्ता वर्मा, आज तेरे पति की रखवाली कौन करेगा? हाय।
हाय शीतल, तुम सवेरे सवेरे?
हाँ, मैंने सोचा 24 घंटे बीवी के आगोश में रहने वाला रजत वर्मा कहीं अकेले घबरा ना जाए।
<laughs> दरअसल मैं सोच रहा था कि पिछले 7 सालों में इस घर में मुक्ता के बगैर मैंने एक सांस भी नहीं ली, तो फिर ये 7 दिन कैसे गुजरेंगे?
इतना याद कीजिएगा उन्हें तो जीना मुहाल हो जाएगा। कुछ और सोचिए, अगर कुछ नहीं सोचता तो मेरे बारे में ही सही।
अरे आजकल तुम्हारे बारे में तो सोचता रहता हूं कि तुम्हें किस तरह पेश करूं, तुम्हें किस तरह सजाऊं, क्या नया आइटम बनाया जाए।
ऐसा ही एक आइटम मैं सोच कर आई हूं, शायद तुम्हें पसंद आ जाए।
मैं देखता हूं।
जी चाहता है आने वाले को थप्पड़ मारकर भगा दूं।
नमस्ते जी, नहीं पहचाना ना? चलिए जल्दी से नहा धो लीजिए। ठीक 8 बजे आपकी कॉफी का टाइम होता है। दूध कम शक्कर बिल्कुल नहीं। फिर पूजा, नाश्ता 8:30 बजे और 9 बजे रेसल वाली मेम साहब आती हैं। और अरे आप कौन? आप रेसल वाली मेम साहब लगती हैं, लेकिन आपका टाइम तो 9 बजे के बाद होता है। इतनी जल्दी क्यों आई?
मैं पूछती हूँ ये है कौन?
साहब से डांट कर बात करती है। देखा नहीं, हमने अभी तक इनको अपना नाम नहीं बताया। हम तुलसी है साहब। रात अचानक माँ की तबीयत खराब हो गई थी तो हमने उसे कहा हम चले जाते हैं।
तुलसी?
हाँ।
इतनी बड़ी हो गई तू?
<laughs>
शीतल, ये 7 साल के बाद इस घर में आई है और इस घर के बारे में एक एक चीज जानती है। मुझे कॉफी कितने बजे चाहिए, मुझे नाश्ता कितने बजे चाहिए, मुझे किस चीज की जरूरत है, किस चीज की जरूरत नहीं है। बहुत अच्छा लग रहा है।
खजूर से टपके तो बबूल में अटके। तुम यहाँ खड़ी खड़ी क्या कर रही हो? जाओ जाके किचन में अपना काम देखो। कोई चीज की जरूरत होगी तो तुम्हें बुला लेंगे। हम बेडरूम में रिहर्सल करने जा रहे हैं।
बेडरूम?
नहीं समझी?
हाँ समझ गई। हम तो समझ गए, पर तूने बाकी और उसके आदमियों की दुर्दशा नहीं देखी, वरना तू भी समझ जाती।
और रजत, ऐसी आइटम है कि सुध-बुध खो बैठोगे।
हाँ?
मालिक की सुध-बुध बुलाएगी। अरे चुटिया काट कर हाथ में दे देंगे। हाँ हाँ।
He's laughing with another girl and playing with another heart. Placing high stakes, making hearts ache. He's loved in 7 languages. Diamond nights and ruby lights. High in the sky. Heaven help him when he
ठहर, अभी आते हैं और तेरे को ठीक करते हैं।
Diamond light, lover boy. He moves in states with minimum wages, maximum joy. City lights, business night. When you require street car desire.
साहब, आपकी कॉफी, दूध कम शक्कर बिल्कुल नहीं।
किसने कहा था तुम्हें कॉफी लाने?
जी, इस घर की मालकिन ने। अब मेम साहब रिहर्सल हॉल में कीजिए, हमें इस कमरे की सफाई करनी है। और वैसे भी मालकिन अपने बेडरूम में किसी को नहीं आने देती।
स्टूपिड बॉय,
क्यों साहब, ठीक है ना?
हाँ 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 हाँ, ये लो चाय, सॉरी कॉफी, ये भी तुम्हारे लिए।
नॉनसेंस। छी, अगर ऐसी बदतमीज नौकरानी मेरी होती तो इसे धक्के मार के बाहर निकाल देती।
घबराओ मत, आज पहला दिन है, कल से यही प्रोग्राम किया जाएगा।
रिहर्सल शुरू करें?
जब तक वो काम करके चली नहीं जाती मैं कुछ नहीं करूंगी।
करती रहे इंतजार, ठेंगा जाता है हमारा।
कुछ फोक म्यूजिक सुनोगी? मुक्ता ने जाने से पहले कहा था कि मैंने एक नया फोक म्यूजिक रिकॉर्ड किया है, अकेले में सुनना।
How interesting. जो तुम्हें अकेले में सुनाना चाहती थी वो तो मैं जरूर सुनूंगी।
हे जी, जरा सुनिए।
चलने दीजिए, शायद कभी काम आ जाए।
लातों के भूत बातों से नहीं मानते।
अरे ऐसे मुंह लटकाए क्या बैठे हो? अरे भाई जरा मुस्कुराइए। <laughs> ये हुई ना बात। अच्छा अब जरा ध्यान से कुछ काम की बातें सुन लो। नंबर 1, तुम्हारे लेफ्ट हैंड पर मल्टीविटामिन टैब्स रखी हैं, रोजाना लेते रहना, बिल्कुल भूलना नहीं। नंबर 2, मेरे ना होने पर <laughs> यूं तो शेव की जरूरत ही नहीं, फिर भी अगर चाहो तो बड़े आईने के कबर्ड में शेविंग किट रखा है। और हाँ, अब सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात, डार्लिंग, ये शीतल है ना, बड़ी तेज चीज लगती है मुझे। जब देखो तुम पर डोरे ही डालती रहती है। उसकी नीयत बिल्कुल साफ नहीं, उससे बच के ही रहना तुम।
तो ये इज्जत है मेरी इस घर में। मैं अभी मिस्टर शफी के ऑफिस में जा रही हूँ।
शीतल, गुस्से में काम बिगड़ जाते हैं। मैं मुक्ता की तरफ से।
Mister Rajat Verma, good bye. Mister Shafi, ये रहा आपका कॉन्ट्रैक्ट और ये साइनिंग अमाउंट।
शीतल,
मैं आपसे सिर्फ इतना कहने आई हूं कि मैं आपके शो में काम नहीं कर सकती, हरगिज नहीं।
अरे भाई पर बात क्या है बताओ तो सही।
रजत जैसे घटिया और हिपोक्रेट आदमी के साथ काम करने की मुझे आदत नहीं है मिस्टर शफी।
लेकिन रजत के बिना।
अगर आपको शो करना है तो शीतल या रजत में से आपको एक को चुनना होगा।
ओफो, लेकिन पता तो चले कि रजत ने किया क्या है।
कुछ नहीं शफी साहब, कुछ नहीं, बस ये समझ लीजिए कि ये हमारी आपस की प्यार भरी तकरार है और आपस ही में हम इसे सुलझा भी लेंगे। आओ चलो।
मेरा रास्ता छोड़ो रजत, I hate you.
अरे भाई आप लोग आपस में डायलॉग बाजी करते रहेंगे या हमें भी कुछ बताएंगे?
अरे शफी साहब कुछ नहीं, और बस ये समझ लीजिए कि हमारे यहाँ एक नई नौकरानी आई है, बेचारी अनपढ़ है, जाहिल है, इसलिए थोड़ी सी बदतमीजी कर ली इनके साथ।
वो बेचारी तो अनपढ़ और जाहिल है, मगर आपकी बीवी तो पढ़ी लिखी होकर भी जाहिल निकली।
शीतल,
ऐसे कौन से सुरखाब के पर जड़े हैं उनके पतिदेव ने जो हर लड़की उनके पीछे भागेगी? Third rate wicked woman.
this is too much, too much. Shafi साहब देखिए, सेल्फ रिस्पेक्ट या घर की इज्जत खोकर मैं भी कुछ पाना नहीं चाहता।
इज्जत सिर्फ तुम्हारी ही नहीं, मेरी भी है रजत। अगर तुम्हारा कोई घर बार है तो सड़क पर मैं भी नहीं पड़ी हूं।
सड़क पर, कल तक तुम सड़क पर ही थी, कौन जानता था तुम्हें? किसने बनाया तुम्हें? मैंने। आज तुम जो कुछ भी हो मेरी बदौलत हो, जानती हो?
तो जाइए रजत साहब, एक और शीतल बना डालिए ना, जिसके पास मेरे जैसा हुनर हो, मेरे जैसा लोच और मेरे जैसा जिस्म हो। Best of luck and good bye.
सुन लिया ना, अब क्या करेंगे जनाब? तुम तो जानते हो शो होने में सिर्फ 15 दिन बाकी हैं, सिर्फ 15 दिन। और ये भी जानते हो कि शो कैंसिल होने की सूरत में अमेरिका में की गई लाखों की पब्लिसिटी का हर्जाना मुझे करोड़ों में चुकाना होगा। कहां से लाऊंगा इतनी बड़ी रकम मैं? अरे अपने आप को बेचकर भी नहीं ला सकता। अब यहां खड़े खड़े मुंह बनाए क्या देख रहे हो तुम? कुछ करो भाई। और सुनो रजत, इस बीच अगर तुमने शीतल का रिप्लेसमेंट नहीं ढूंढा तो अपने नुकसान की पाई पाई मैं तुमसे वसूल करूंगा, तुमसे।
हंस रहा है, हंस ले, तू भी हंस ले हमारी मजबूरी पर। हाँ, <laughs> दुनिया तो कल हंसेगी हम पर, तू आज ही हंस ले। हाँ, हंस ले। लोग तो तुझे दाता कहते हैं, दाता, लेकिन तू कैसा दाता है? हाँ, चुटकी भर खुशी देकर एक बार हंसा दिया तो झोली भर छीन कर हजार बार रुला दिया। मुझे कितनी अच्छी बीवी दी, इतना प्यार दिया, फिर एक बाज की तरह झपट कर सारी खुशियां छीन ली मेरी, मेरा बच्चा छीन लिया मुझसे, मुक्ता की गोद उजाड़ डाली। वो रोने लगी, हाँ रोती रही। वो तो रो सकती थी, मैं तो रो भी नहीं सकता था। और तू तब भी हम पर हंस रहा था। नहीं, तू हंस हंस कर हमें रुलाने की नई नई चालें सोच रहा था। नाम दे दिया, इज्जत दे दी, शोहरत दे दी, कामयाबी दे दी, हाँ? और फिर शीतल को शोला बनाकर मेरी खुशियों में अचानक आग लगा दी। सब खत्म हो गया है। अरे मैं कहता हूं सुन ले, सब खत्म हो गया है। अरे हट, तूने लगाई आग। तू हंसी थी ना शीतल पर, तू और तेरी वो मालकिन दोनों ने मिलकर उड़ाया है मजाक उसका। आप दोनों मिलकर मजाक उड़ाओ मेरा, हंसो मुझ पर और मेरी मजबूरियों पर। हाँ, कल कुछ नहीं रहेगा, ना ये घर, ना ये रजत, ना ये इज्जत, ना ये मान, ना ये मर्यादा, कुछ नहीं। रजत वर्मा, हंसो, दिल खोल कर हंसो, लेकिन बताओ 15 दिन के अंदर कहां से लाओगे शीतल जैसा हुनर, शीतल जैसा जिस्म, शीतल जैसा लोच? हाँ, बोल, क्या तू ला सकती है? बोल, ला सकती है शीतल को? तू ला सकती है? बोल, कहां से लाएगी शीतल को? बोल।
झन झन नन झन नन झन पायल बोले, झन झन नन झन नन झन पायल बोले, बरखा बरसे हाले हाले, बरखा बरसे हाले हाले, भंवरों ने कलियों के घूंघट खोले, झन झन नन झन नन झन पायल बोले, झन झन नन झन नन झन पायल बोले। पल भर में क्या बात हुई है, दिन में जैसे रात हुई है। पल भर में क्या बात हुई है, दिन में जैसे रात हुई है।
एक गोरी का काजल बिखरा, भीगा भीगा आंचल बिखरा, तन नाचे मन नाचे तन मन डोले, ओ
झन झन नन झन नन झन पायल बोले, झन झन नन झन नन झन पायल बोले।
मस्त पवन, मस्त पवन सावन की सहेली, बूझे कोई रुत की पहेली।
मन में तो मौसम आया, फिर गीतों का मौसम आया। मन में तो मौसम आया, फिर गीतों का मौसम आया। जीना है जी भर के हंसले रोले, ओ झन झन नन झन नन झन पायल बोले, झन झन नन झन नन झन पायल बोले।
बरखा बरसे हाले हाले, बरखा बरसे हाले हाले, भंवरों ने कलियों के, भंवरों ने कलियों के घूंघट खोले।
झन झन नन झन नन झन पायल बोले।
वंडरफुल, सुभान अल्लाह। भाई वाह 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 रजत, कमाल कर दिया तुमने यार। अरे इन्हें देखकर तो हमें शीतल पर वेस्ट किए हुए पैसों का भी मलाल नहीं रहा। <laughs> ये लो ब्लैंक चेक, सिग्नेचर हमने कर दिए, अमाउंट जितना तुम चाहो भर देना। ऐसा सजाना संवारना ही नहीं कि बस देखने वालों की आंखें चौंधिया जाएं। बेबी तैयार हो जाइए, परसों की पार्टी में आपको ऐसे जलवे के साथ इंट्रोड्यूस करवाएंगे कि आप भी क्या याद करेंगी। आए
सुन लिया तुमने? अब घर जाकर इतने सपने देखो जितने आसमान में सितारे हैं।
चलो।
यहाँ क्यों खड़े हो गए? ले चलो इसे।
अम्मा!
अरे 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 अरे, क्या हो क्या गया है तुझे?
वो सब के सब पकड़े गए, ले गई पुलिस गाड़ी में भर के।
कौन, किसकी बात कर रही तू?
वही बाकी और उसके साले, नहीं नहीं, वो उसके चमचे। भूल गया सारी की सारी चौकड़ी। लगता है अम्मा किसी ने उनकी रिपोर्ट कर दी।
हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है, अब हम बस्ती वाली चैन की नींद सो सकेंगे।
ए अम्मा, फिर तो अब इस काले रंग की जरूरत नहीं है ना?
नहीं।
अरे वाह!
कितने भी पिला दे यार, इससे प्यास बुझने वाली नहीं है।
यार प्यास तो उल्टे और भड़का दी है इन्होंने उस जलवे की तारीफें कर करके। और कितना इंतजार करना पड़ेगा?
हमें डर लग रहा है साहब।
अब नहीं लगेगा। एक मिनट, पसीना पोंछ लो।
ओ,
ओह ब्यूटीफुल,
शमा बुझाओ के सैलाब नूर आया है, या फलक से कोई तारा ही उतर आया है।
come on.
Welcome, welcome ladies and gentleman, यही वो शमा महफिल है जिसका आपको बेचैनी से इंतजार था। Give her a very big hand, a very big hand, that's it. हाजिरीन, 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 जब पहली बार हमने इन्हें देखा तो लगा कि यही है हुस्न शबाब की वो रंगीन तस्वीर जिसे हम न जाने कब से ख्वाबों में देख रहे हैं। यकीन नहीं आ रहा है कि वही हसीन ख्वाब आज हमारे आगोश में है। इस हसीन लम्हे की कसम, इनके लिए हमने अपने दिल और दौलत के दरवाजे पूरे खोल दिए हैं। जमाना देखेगा कि स्टेज की स्टार बनने से पहले मैं इन्हें स्टार बना दूंगा, a real star. इन्हें वो सब मुहैया कराऊंगा जो शायद किसी मलिका के मुकद्दर में भी नहीं। शानदार बंगला, रोल्स रॉयस कार और एक इशारे पर दौड़ने वाले 100-100 खादिम, जिनमें ये नाचीज भी होगा।
तुम इतने गिर सकते हो, मुझे ये उम्मीद नहीं थी।
है?
कलाकारों को काम का मौका देने का मतलब ये नहीं है कि तुम उनके जज्बात, उनके जिस्म भी खरीद सकते हो। इस वक्त तुम नशे में हो इसलिए छोड़ देता हूं, वरना बता देता कि एक लड़की का अपमान करने का नतीजा क्या होता है। एक बात और सुन लो, अब ये तुम्हारे शो में काम नहीं करेगी, हरगिज नहीं, ना ये ना मैं।
अब क्या होगा साहब? हम ये जानते हैं आपने जो किया हमारे खातिर किया, हमारी इज्जत के लिए किया, लेकिन हमारी इज्जत से बढ़कर आपके घर की इज्जत, मान मर्यादा भी है साहब। हमें मालूम है पहले भी आप कितने परेशान थे जब शीतल ने काम करने से मना कर दिया था। हम छोटे लोगों की खातिर आपने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया साहब?
इस गाड़ी को भी अभी खराब होना था।
कोई बात नहीं साहब, बस्ती करीब ही है, हम चले जाएंगे।
एक काम करो, तुम घर जाओ।
जी अच्छा। साहब,
तुम?
ये मालकिन की साड़ी वापस करने आए हैं। नहीं साहब नहीं, आप और नहीं पिएंगे, हम आपको नहीं पीने देंगे।
तुम?
हाँ मैं। <laughs> ऐसे क्या देख रहे हो? हाँ
हाँ, नहीं वो अचानक तुम आ गए।
अचानक कल सारा दिन फोन करती रही, कोई उठा ही नहीं रहा था, घंटी बजती रही। फिर मैं समझ गई बारिश के दिन है, फोन डेड होगा। अरे ऐसी क्या सूरत बना के रखी है? हाँ हाँ
नहीं नहीं, वो क्या है, तुम यहाँ नहीं थी ना।
मैं समझ गई, तुमने मुझे वैसे ही मिस किया होगा जैसा मैंने तुम्हें।
अरे हाँ, तुम्हारी ग्रैंड रिहर्सल कैसी रही? शफी साहब को शीतल पसंद आई कि नहीं?
हाँ वो सब ठीक है, ठीक है, हाँ।
ठीक,
लेकिन दिल्ली में तो सब अच्छे हैं ना?
बिल्कुल। अरे हाँ, आपकी स्वीट साली ने प्यारे जीजाजी के लिए कुछ स्पेशल भेजा है।
स्पेशल क्या?
दूं?
हाँ
अच्छा, तो ये बात है, हमारी गैर हाजिरी में बेरोक टोक पी है, इसलिए इसे मजनू जैसी सूरत बना के रखी है। देखो जनाब, मुझे सेटल हो जाने दीजिए, फिर आपकी क्लास ली जाएगी, समझे?
समझ गया।
<laughs> चलो। <laughs> रजत, गेट रेडी। तुलसी,
मालकिन, आप?
तू यहाँ क्या कर रही है?
जी, हम काम करने आए मालकिन। आप जब से गई हैं तभी से अम्मा बीमार पड़ी हैं, इसीलिए आजकल हम यहाँ का सारा काम करते हैं।
अच्छा अच्छा। तुलसी, कल रात तू घर कितने बजे गई थी?
रात को हम यही कोई 9 बजे।
सुन, तब तक यहाँ कोई आया था?
जी नहीं तो मालकिन।
अच्छा ठीक है, जा अपना काम कर। तुलसी,
जी मालकिन।
कल रात तू कितने बजे गई थी?
जी हम तो
मेरे बिस्तर में कौन सोया था?
मालकिन हमें नहीं पता, कुछ नहीं पता
तुझे कुछ नहीं पता।
मालकिन।
खबरदार मुझे मालकिन कहा तो। निकल जा यहां से, निकल जा। Wrong number.
मुक्ता, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूं, कुछ कहना चाहता हूं।
ना ही कहो तो अच्छा है। गंदगी को कुरेद कर बदबू फैलाने से क्या फायदा।
मुक्ता, तुम्हारी चाय?
मैंने पी ली।
चाय मीठी नहीं करोगी?
मीठी कहीं कड़वी ना हो जाए।
अरे भाई फटाफट आ जाओ, बहुत भूख लगी है। पेट में तबला और सारंगी एक साथ बज रहे। वाह, आओ भाई। ये हुई ना, बैठो बैठो। क्या सब्जी बनाई, वाह।
मुझे भूख नहीं है।
अरे भाई कमरे का नक्शा ही बदल डाला है। अरे लगता है बहुत सफाइयां हुई है, ना दाग है ना धब्बा है। <laughs>
चादरों पर लगे हुए दाग तो साफ किए जा सकते हैं, लेकिन दिल पे लगे हुए दाग कभी नहीं मिटाए जा सकते।
मुक्ता, जब एक कैदी को फांसी की सजा होती है ना, उसे अपने दिल की बात बोलने का मौका दिया जाता है। क्या वो मौका मुझे नहीं दोगी?
अब कहने को बाकी क्या रह गया है?
Mukta, please try to understand, please. ये बिस्तर किसका है?
मेरा।
What do you mean? पति पत्नी होने के बावजूद हम अजनबियों की तरह रहेंगे?
अजनबी तो तुमने मुझे तभी बना दिया था जब इस पलंग पर, इस बिस्तर से मुझे पराई औरत के जिस्म की बू आती है।
मुक्ता, अगर तुम्हारा इसी तरह का बर्ताव रहा तो एक छत के नीचे रहना मुश्किल हो जाएगा।
आदाब अर्ज़ है भाभी,
अरे आप
आदाब अर्ज़ है।
सवेरे ही सवेरे?
<laughs> क्या है कि जैसे ही पता चला कि आप यहां पर हैं तो सोचा भाभी जान के दरबार में जाकर अर्जी लगा दी जाए।
समझ गई, शो की तारीख बताने आए होंगे।
अरे तौबा कीजिए भाभी, कैसा शो और काहे की तारीख। यूं समझ लीजिए दी एंड का पर्दा गिरने वाला है और आखिरी सीन में इस गरीब के हाथों में हथकड़ियां होंगी।
क्यों मजाक कर रहे हैं आप?
मजाक मैं नहीं कर रहा हूं भाभी, मजाक तो मेरे साथ किस्मत कर रही है।
बैठिए।
पहले तो शीतल शो से वर्कआउट कर गई,
शीतल शो से वॉकआउट कर गई, लेकिन क्यों?
वो कुछ ठीक से तो पता नहीं है, पर कुछ लफड़ा जरूर हुआ था उसके और रजत के बीच। खैर छोड़ो, जो हुआ अच्छा ही हुआ, क्योंकि बाद में रजत जिस लड़की को पूरी तैयारी के साथ स्टेज पर ले आए वो शीतल से हर मानों में 100 गुना अच्छी थी। अरे भाभी बिजली थी बिजली। भाभी इस नई लड़की को इंट्रोड्यूस करने के लिए परसों रात एक पार्टी रखी। अब आप तो जानती हैं कि पार्टी वार्टी में पीना पिलाना तो हो ही जाता है। हम भी मूड में आ गए, थोड़ा बहक गए और शायद रजत की इस नई लड़की के साथ थोड़ी लिबर्टी ले बैठे। ओफ, यूं समझिए आफत आ गई। साहब हम माफी मांगे जा रहे थे, लेकिन ना, आपके पतिदेव तो आपे से बाहर, लड़की का हाथ पकड़ा और ये जा वो जा। अब क्या बताऊं भाभी, ऐसे पॉजेसिव हो रहे थे उस लड़की के लिए जैसे वो उनकी आर्टिस्ट नहीं बीवी हो।
एक तो बदतमीजी करते हो, मिसबिहेव करते हो, ऊपर से मेरे खिलाफ मेरी बीवी को भड़काते हो।
अरे भाई रजत, तुम तो फजूली भड़क रहे हो। मैं तो यहां पर यह कहने आया था कि तुम अगर काम नहीं करना चाहते तो ना सही, कम से कम उस लड़की का आता पता तो बता दो, ताकि हम जाकर उससे माफी मांग ले, कम से कम शो तो नहीं रुकेगा।
नहीं बताऊंगा,
देख रही हैं भाभी आप इनकी ज्यादतियां।
बता ही दीजिए, सिर्फ नाम ही तो पूछ रहे हैं।
नहीं बताऊंगा ना तुम्हें।
देखा भाभी आपने, मुंह फुलाकर चले गए। अब मैं करूं भी तो क्या करूं, सब्र की भी तो हद होती है। अब इसके आगे अगर मुझे कोई कदम उठाना पड़े तो कसूरवार मत ठहराइएगा। आदाब अर्ज़ है।
रजत, रजत, तुम्हें पाने की आग ना जाने कब से मेरे अंदर चल रही है, लेकिन मैं तुम्हें पल दो पल के लिए नहीं, हमेशा के लिए पाना चाहती हूँ। इसीलिए आज की रात छोड़ दिया। Good morning. परेशान मत हो, कल रात तुम्हें नशे में बेहोश देखा, इसीलिए यहां ले आई। तुम्हारी हालत देखकर मुझे बेहद दुख हुआ रजत। तुमने पहले तो कभी इतनी नहीं पी। <laughs> मैं जानती हूँ मेरी बातें तुम्हें कुछ अजीब लगेंगी, क्योंकि देखने में मैं आज भी वही शीतल हूँ जिसने तुम्हें और मुक्ता जी को परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो चुका है। सच, मैं तुम्हारे घर को टूटता हुआ नहीं देख सकती रजत। अगर मुझ पर विश्वास कर सको तो ये नई शीतल तुम्हारे आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाती है। अब सच सच बताना, मुक्ता जी से झगड़ा हुआ है ना? झगड़े कहाँ नहीं होते रजत, इसका मतलब ये तो नहीं कि आदमी घर छोड़ दे। अच्छा अब उठो और मुक्ता जी को फोन मिलाओ। कम ऑन यार,
तुम नहीं समझोगी।
समझने की जरूरत मुझसे ज्यादा तुम्हें है। <laughs> अच्छा अब तुम कपड़े बदलो, मैं फोन मिलाकर लाती हूँ। ओके?
हेलो मिसेस रजत बोल रही हूँ।
हेलो मुक्ता जी, मैं शीतल बोल रही हूँ।
रजत घर पे नहीं है।
मुक्ता जी प्लीज फोन रखिएगा मत, मुझे आप ही से बात करनी है। देखिए ये बात तो मुझे मालूम है कि रजत जी वहां नहीं है, लेकिन शायद आपको पता नहीं होगा कि वो इस वक्त यहीं है, यानी कि मेरे घर। दरअसल रात उन्होंने बहुत पी ली थी, इसलिए मैं उन्हें यहां ले आई अपने साथ। उनसे तो कोई बात नहीं हुई, लेकिन लगता है आप दोनों में कोई झगड़ा हुआ है। प्लीज मुक्ता जी, संभाल के रखिए उन्हें। देखिए ना, अब जो रात उन्होंने आपके साथ बितानी थी घर पर, वो मजबूरन उन्हें यहाँ गुजारनी पड़ी मेरे साथ।
तुम झूठ बोल रही हो, इम्पॉसिबल, ये नहीं हो सकता।
हाँ, होना तो नहीं चाहिए था, मगर ऐसा ही हुआ है। अब आप उनसे बात करके खुद ही सच और झूठ का फैसला कर लीजिए। Please hold on. लो बात करो, मुक्ता जी हैं, कितनी बेचैन है तुम्हारी आवाज सुनने के लिए।
हेलो,
क्या हुआ, डिस्कनेक्ट हो गया?
हुआ नहीं, क्या गया? मैं जानता था यही होगा।
अरे पागल हो तुम तो, मुक्ता जी तुम्हारी बीवी है, रूठना तो उनका हक है और मनाना तुम्हारा फर्ज। अब चलो उठो और चलकर मुक्ता जी को मनाओ। अरे डरते क्यों हो, मैं चलूंगी तुम्हारे साथ, तुम्हारी मॉरल सपोर्ट बनकर। कम ऑन, कम ऑन यार। <laughs> मुक्ता जी, मुक्ता जी, देखिए मैं किसे लेकर आई हूँ। लगता है मुक्ता जी घर पे नहीं है।
हो सकता है कहीं बाहर गई हो।
भाई ये भी खूब रही, आप मुझे मुक्ता जी के हाथ की कॉफी पिलाने वाले थे। खैर छोड़िए, मैं आपको कॉफी बनाकर पिलाती हूँ।
अच्छा, तो अब ये कोई नई देवी ले आए हैं आप?
नहीं मुक्ता जी, मैं तो वही पुरानी वाली हूँ। नमस्ते। मैंने समझा कि आप हैं नहीं, इसलिए आपके पति को एक कप कॉफी बनाकर पिला रही थी। I hope you don't mind it.
Oh, not at all. वैसे मेरे पतिदेव को आजकल मेरे हाथों के बजाय आप जैसी लड़कियों के हाथों बनाई कॉफी पीने में ज्यादा मजा आता है। हाँ?
Come on Mukta, she is my artist, ये मेरी दोस्त है।
ओह, कितने लकी हैं आप, कितने अच्छे अच्छे दोस्त हैं आपके, जो मेरी गैर मौजूदगी में किचन से लेकर बेडरूम तक सब संभाल लेते हैं।
तुम शीतल को गलत समझ रही हो मुक्ता। सच बात तो यह है कि यही मुझे समझा बुझा कर यहां लेकर आई है। तुम्हारे लिए इसके दिल में बेहद इज्जत है।
इज्जत? खूब समझती हूँ मैं इन जैसी लड़कियों को, ये सब चालें हैं मर्दों को फंसाने की।
ओह that's enough, बहुत हो गया। मैं तो आप दोनों की यहाँ सुलह कराने आई थी, मुझे क्या मालूम था कि। शुक्रिया रजत मेरी बेइज्जती कराने का,
शीतल,
मगर जाने से पहले एक सलाह जरूर देना चाहती हूँ मुक्ता जी। आपके पति का काम ऐसा है कि इन्हें रात दिन नई नई लड़कियों में घिरा रहना पड़ता है। अगर आप इन पर यूं ही शक करती रहीं तो एक दिन इन्हें जरूर खो देंगी।
शीतल, तुम कॉफी पिए बगैर नहीं जाओगी।
बेइज्जती का इतना सारा जहर पीने के बाद अब कॉफी की कसर बाकी है क्या?
मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी मुक्ता। पढ़ी लिखी समझदार होने के बावजूद तुम गवारों की तरह पेश आई।
मैंने जो किया वो ठीक ही किया, अब तुम्हें जो करना है वो बेशक कर डालो।
बात को आगे मत बढ़ाओ मुक्ता।
मैं जानती थी अब यही सब होगा, बार बार मेरा अपमान, इसीलिए मैं जाना चाहती थी। मगर तुम समाज में अपनी इज्जत बनाए रखने के लिए तुम्हें घर में एक बीवी भी चाहिए और ऐश करने के लिए बाहर प्रेमिकाएं भी।
खामोश!
हाँ, तुम मुझसे उब गए हो, क्योंकि अब तुम वो रजत नहीं रहे जो सर से पांव तक मेरे प्यार में डूबे रहते थे। अब आप बहुत बड़े आदमी बन गए हैं रजत वर्मा, बड़ी बड़ी कामयाबियां, सैकड़ों लड़कियां, अब तुम्हें मेरी जरूरत ही क्या है? नहीं मेरे पास वो जवानी रही, नहीं मैंने तुम्हें वो औलाद।
मुक्ता, एक भीख दे दो, यहां से मत जाओ। ये तुम्हारा घर है, गुनाह मैंने किया है, सजा भी मैं ही भुगतूंगा। मंदिर जैसे इस घर में मुझे रहने का कोई अधिकार नहीं। मैं जा रहा हूं और फिर कभी नहीं आऊंगा तुम्हें परेशान करने के लिए। मेरी तरफ से तुम आजाद हो, फिर भी अगर तुम या तुम्हारे पिताजी इसे कानूनी रूप देना चाहें तो मैं डाइवोर्स पेपर साइन कर दूंगा। हो सके तो मुझे माफ कर देना।
इससे पहले कि याद तू आए, मेरी आंखों में फिर लहू आए, तुझसे रिश्ता मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। इससे पहले कि याद तू आए, मेरी आंखों में फिर लहू आए, तुझसे रिश्ता मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। मुझको गम है तेरी जुदाई का, रंज है अपनी बेवफाई का, अपने वादे से फिर गया हूँ मैं, अपनी नजरों से गिर गया हूँ मैं। इससे पहले कि तू मुझे छोड़े, मुझको ठुकराए मेरा दिल तोड़े, अपना दिल खुद मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा।
तेरा मुजरिम मैं तेरा हर जाई, साथ ले जाऊंगा ये रुसवाई, दाग दामन से ये मिटा दूंगा, खुद को इतनी बड़ी सजा दूंगा। इससे पहले के लोग ताने दे, तेरे आंसू न मुझको जाने दे, ये ताल्लुक मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। हाँ मेरा इंतजार तो होगा, अब भी कुछ एतबार तो होगा, तू खुला छोड़ देगी दरवाजा, पर गलत है ये तेरा अंदाजा। इससे पहले कि आह दिल भर दे, सब गुनाहों को माफ तू कर दे, ये भरम भी मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। इससे पहले कि याद तू आए, मेरी आंखों में फिर लहू आए, तुझसे रिश्ता मैं तोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा।
कौन संतोदाई? आओ आओ।
<laughs> इधर से गुजर रही थी, सोचा तेरा हाल चाल पूछती चलूं। कैसी तबीयत है अब?
पहले से तो ठीक हो, थोड़ी सी कमजोरी है।
कमजोरी तो होगी पार्वती, बीमार जो ठहरी तू। हाँ मगर आजकल अपनी तुलसी भी एकदम कमजोर दिखती है, बिल्कुल पीली पड़ गई है, ऐसी पत्ते जैसी।
क्या करूं, जब से मैंने खाट पकड़ी है बाहर भीतर का सारा काम उसी पे आन पड़ा है। कमजोर तो होगी।
हाँ वो तो है ही, कल तो बेचारी नल पे चक्कर खा के गिर पड़ी थी।
क्या कह रही है?
मुझे तो उसने कुछ कहा ही नहीं।
बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ पार्वती?
कहो।
मैं दाई हूँ, अब तक सैकड़ों बच्चे जनवा चुकी हूँ। मैं 100% कहती हूँ कि तुलसी के पेट में बच्चा है।
क्या? फिर से तो कहियो।
हाँ?
चुड़ैल, निकल जा यहाँ से, निकल जा मेरे घर से, मुंह काला कर अपना, निकल जा,
अरे ये क्या हो गया तुझे पार्वती? अरे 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 जा, बड़ी आई मेरा मुंह काला करने वाली, मुंह काला करेगी तेरी लौंडिया। ऐसा मजा चखाऊंगी कि जिंदगी भर याद करेगी।
निकल जा।
हाँ, एक तो किसी का भला करो, ऊपर से बुरा भला।
अभी जो कुछ सुना वो सच है? जवाब दे, वो सच है? हरामजादी! अम्मा! अरे हम तो बर्बाद हो गए मालकिन, लुट गए। इसका मत ने मुझे कहीं का ना छोड़ा, ना जाने कौन से जन्म का बदला ले रही है पापिन।
क्या किया इसने?
पेट से है मालकिन, पेट से। आप यहाँ थी नहीं और मैं मरी खाट से लगी थी, बस पर निकल आए इसके। सुबह सुबह निकल पड़ती थी, कहती थी मालकिन के घर जा रही हूँ। अब देखो ये क्या कर बैठी, यहाँ का नाम लेके कहाँ कहाँ गुलछर्रे उड़ाती रही है चुड़ैल। बस एक बार मिल जाए इसे बर्बाद करने वाला तो जिंदा नहीं छोड़ूंगी उस हरामजादे को, जिंदा नहीं छोड़ूंगी। नाम बता दे उस राक्षस का, मगर ये सत्यानाशी मुंह ही नहीं खोलती। अब आप ही पूछिए मालकिन, मैं तो हार गई। अरे वो कल वही कहाँ भागी जा रही है? देखो देखो मालकिन, इसे देखो। हे भगवान, हे भगवान, अब मैं क्या करूं? मेरी अक्ल काम नहीं करती। मालकिन, मालकिन आप ही बताइए क्या किया जाए, बताइए मालकिन।
मैं क्या बताऊं, ये तुम्हारे घर का मामला है और तुलसी कोई दूध पीती बच्ची तो नहीं जो इतना भी नहीं जानती। नहीं पार्वती, मैं इस मामले में कुछ नहीं करूंगी, कुछ नहीं।
खबरदार जो आगे बढ़ी,
इस बस्ती में अब तेरे लिए कोई जगह नहीं।
ये साली ऐसे नहीं मानेगी। बोल, कहां गई थी मुंह काला करवाने?
अब ये क्या बोलेगी मक्कार, बड़ी घूमती थी बस्ती की लड़कियों का इज्जत का ठेका लिए, मगर जरा अपने करतूतें तो देखे। राम राम राम।
अरे ऐसी जवानी फूट रही थी तो क्या हम मर गए थे?
है क्या हुआ भाई?
क्या हुआ?
पार्वती बहन चल बसी।
अरे अरे,
अम्मा, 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 नहीं अम्मा, ना, तू हमें अकेला छोड़कर नहीं जा सकती। हम तेरे बिना नहीं रह सकते अम्मा। इतनी बड़ी दुनिया में हमारा कोई नहीं अम्मा। तू हमें अकेला छोड़कर नहीं जा सकती अम्मा, तू हमें अकेला छोड़कर नहीं जा सकती अम्मा।
अरे भैया, अब तुम ही निकालो इस गंदगी को बस्ती से बाहर।
नहीं नहीं, हम आपके आगे हाथ जोड़ते हैं, हमें अपनी अम्मा का क्रियाक्रम करने दीजिए, फिर हम अपने आप ही यहाँ से चले जाएंगे।
सुना तुम लोगों ने, पेट में पाप की औलाद और देवी जैसी माँ की क्रिया करने चली है।
छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए हमें। अम्मा, अम्मा।
सुनो, तुम्हारे साहब कहाँ है?
नमस्ते मेम साहब।
नमस्ते।
अच्छा किया कि आप आ गए, हम तो समझा समझा कर हार गए। अब आप ही देखिए ना, हमारे मालिक ने 3-4 महीनों में क्या हालत बना रखी है अपनी। न ठीक से खाना, न सोना, न दाढ़ी बनाना, बस दिन रात तस्वीर बनाते रहते हैं।
हेलो रजत, कैसे हो?
मेरी वजह से तुम्हारे घर में जो टेंशन हुई, उसके बाद मैंने सोच लिया था कि अब कभी तुम्हारी जिंदगी में दखल नहीं दूंगी। लेकिन जब तुम्हारी परेशानियों के बारे में सुना तो दिल नहीं माना और यहां तक चली आई। रजत, काफी दिनों से सोच रही थी कि तुमसे मिलूं, तुमसे बातें करूं।
बैठो।
मैं तुम्हारे दर्द को समझना चाहती हूँ, दुखों को बांटना चाहती हूँ रजत।
मुझे कोई दुख नहीं, कोई दर्द नहीं, मैं ठीक हूं।
तुम मुझसे अपना दर्द नहीं छुपा सकते। मैं तुम्हारी दोस्त हूँ। याद है ना, मैंने एक बार तुम्हारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, तो उसी दोस्ती के हक से कहती हूँ, तुम्हारे अंदर के फनकार को मैं मरने नहीं दूंगी।
अब अंदर बचा ही क्या है? ना फन ना फनकार, सब कुछ खत्म हो गया है। अब मुझसे कुछ नहीं होगा।
होगा और जरूर होगा। तुम समझने की कोशिश करो रजत। मैं तो सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम बिजी रहो, यहाँ से इतनी दूर निकल जाओ कि यादों की बाहें तुम तक पहुंचे ही ना। और लकीली अमेरिका में एक बढ़िया स्पॉन्सर भी मिल गया है। मैं तो कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर आई हूँ, शायद अपनी दोस्ती के भरोसे पर। और अभी 7 दिनों के अंदर ही अंदर हमें अमेरिका भी पहुंचना है।
You are welcome sir.
Excuse me madam, मुझे पूना के लिए एक टिकट चाहिए।
Sure.
Thank you.
Hello Mukta ji, ये तो अच्छा हुआ कि आप मिल गई, वरना आपको शिकायत रह जाती कि इतनी बड़ी खुशखबरी और आप तक नहीं पहुंचाई गई। ऐसा है कि मैं और रजत एक शो लेकर अमेरिका जा रहे हैं।
बहुत खुशी हुई ये बात सुनकर मिस पुरी।
वैसे रजत जैसे ग्रेट आर्टिस्ट को बर्बाद करने में आपने तो कोई कसर नहीं छोड़ी। ये तो मैं जानती हूँ कि किस मेहनत के साथ मैंने उनका खोया हुआ कॉन्फिडेंस लौटाया। आजकल वो बहुत खुश हैं, जितना पहले कभी नहीं थे।
मुबारक हो।
नहीं मुक्ता जी, मुबारक तो मैं उस दिन लूंगी जिस दिन मेरे 50% बिजनेस पार्टनर मेरे 100% लाइफ पार्टनर बन जाएंगे।
ये सिर्फ आप चाहती हैं या वो भी?
कैसी बातें करती हैं आप मुक्ता जी, अब मैं और रजत कोई अलग अलग तो है नहीं। कब से मेरे पीछे पड़े हैं कि मैं आपसे कहूं उन्हें आजाद कर देने के लिए। अगर आप मुझे आज नहीं मिलती तो जल्दी मुझे आपके घर आना पड़ता।
नहीं, ये तकलीफ आपको नहीं उठानी पड़ेगी। लेकिन रजत जी से इतना जरूर कह दीजिएगा कि डिवोर्स की प्रोसीडिंग्स में देर उन्हीं की तरफ से हुई है, और अगर वो ये चाहते हैं कि पहल मेरी ही तरफ से हो तो ठीक है, मैं भी आपके सामने वकील साहब को फोन किए देती हूँ।
हेलो वकील साहब, मैं मुक्ता वर्मा बोल रही हूँ। जी सुनिए, आपके पास में शीतलपुरी नाम की एक देवी जी तशरीफ लाएंगी और आपको रजत जी के पास ले जाएंगी। जी, रजत जी के पास। उनसे आप डिवोर्स पेपर साइन करवा लीजिए। मेरी बात सुनिए प्लीज, और उसके बाद मुझे मिलिए। जल्दी है वकील साहब। Thank you. आज हमारी शादी की सालगिरह है। देखो ना, ये मोमबत्तियां भी मेरे साथ तुम्हारे इंतजार में जल रही हैं। हर साल ये खुशी का दिन हम साथ साथ मनाते थे, लेकिन मेरा दिल कहता है आज भी ये दिन भूलोगे नहीं Rajat. I love you Rajat, I love you.
Hello,
आइए।
सबसे पहले तो मैं आपको शादी की सालगिरह की मुबारकबाद देता हूं।
जी, आपको कैसे पता चला?
रजत जी ने बताया था।
रजत,
आपका काम उन्होंने कर दिया है, ये तलाक के पेपर्स उन्होंने साइन कर दिए हैं, लेकिन बेहद भारी दिल से एक रिक्वेस्ट भी की थी उन्होंने कि मैं आज ही के दिन आपसे मुलाकात कर लूं और ये डाइवोर्स पेपर्स देने से पहले ये पैकेट आपको दे दूं। उन्होंने ये भी कहा था कि ये पैकेट खोलने के बाद भी अगर आपका इरादा ना बदले तो आप ये डाइवोर्स पेपर साइन कर सकती हैं।
मुक्ता, कहने से कोई फायदा नहीं, मगर ये सच है कि आम इंसान की तरह मैं भी एक हादसे का शिकार हो गया। कैसा इत्तेफाक है, आज के दिन जब हम दो से एक हुए थे, ना चाहते हुए भी मुझे वो काम करना पड़ रहा है जो तुम चाहती हो, इसलिए कि मैं तुम्हें और सिर्फ तुम्हें चाहता हूं।
इस खत के साथ जो चीजें हैं पहचानती हो ना? आज भी ये चीजें मेरे लिए बहुत मायना रखती हैं। आज तक मैं मायूस नहीं हुआ क्योंकि मुझे विश्वास है कुदरत कभी ना कभी अपना करिश्मा दिखा कर रहेगी। लेकिन अगर तुम डाइवोर्स पेपर साइन कर दोगी तो आज के बाद कुदरत भी हार जाएगी। आज रात की फ्लाइट से मैं अमेरिका जा रहा हूं। अगर कभी तुम मुझे माफ कर सको तो नीचे लिखे पते पर कांटेक्ट करना।
पेशे से मैं वकील हूं, लेकिन उम्र में तुम मेरी बेटी जैसी हो। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा बेटी, अपनी खुशियां लौटा लाओ, इस घर को टूटने से बचा लो बेटी। जाओ जल्दी करो।
सुनिए, आपने सामान चेक कर लिया ना सर?
Ticket please.
हाँ, मैं पैसेंजर नहीं हूँ। मेरे पति फ्लाइट 111 से न्यूयॉर्क जा रहे हैं, मैं उन्हें मिलना चाहती हूँ।
सॉरी मैडम, इस गेट से आगे सिर्फ पैसेंजर ही जा सकते हैं।
Attention please.
Please
Come this side.
Air India flight number AI 111 going to New York is now ready for departure.
please.
All passengers are requested to proceed for immigration and security check.
Rajat, देखिए आज आपने मुझे जाने नहीं दिया तो मैं अपने पति से कभी नहीं मिल पाऊंगी। प्लीज देखिए, ये वक्त हम दोनों के बीच कभी नहीं टूटने वाली दीवार बन जाएगा। प्लीज मुझे जाने दीजिए।
I can't help it.
Attention please. Air India flight number AI going to New York is now ready for departure.
Security, stop her.
All passengers are requested to
Passport please.
Passport तो नहीं है, जाने दीजिए।
proceed for immigration and security check.
You know this is immigration. आप पीछे हट जाइए।
Thank you.
Thank you.
बीवी के रिश्ते से तो आपने कभी रजत को चैन से रहने ना दिया, और वो रिश्ता टूट जाने के बाद तो कम से कम उसे बख्श दिया होता। वैसे आप चाहती क्या है? यही ना कि उदासियों के जिस समुंदर से मैं उन्हें बाहर निकाल कर लाई हूँ, आप उन्हें वापस वहीं धकेल देना चाहती हैं। मैं पूछती हूँ, तलाक के पेपर साइन करने के बाद आपका उनसे रिश्ता ही क्या रहा है जो बेशर्मों की तरह आप यहाँ चली आई?
मिस शीतलपुरी, पति पत्नी का रिश्ता दो आत्माओं का रिश्ता होता है, समझी? मैं मिसेस रजत वर्मा थी, मिसेस रजत वर्मा हूँ और मिसेस रजत वर्मा रहूंगी।
Thank you very much Mrs Rajat Verma, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूं और अदालत को यह बता देना चाहता हूं कि अभी आपने जो कुछ भी कहा वो लफ्ज पर लफ्ज सही था। Your honour, ये सारे के सारे कागजात जो उसकी लाश के साथ आए हैं, चीख चीख कर इस बात की गवाही दे रहे हैं your honour कि संगीत और कला का ये ढोंगी पुजारी जो शक्ल से बेहद मासूम और भोला भाला नजर आता है, इंसानियत के नाम पर एक बदनुमा दाग है। ये वो खतरनाक कातिल है your honour जिसने कला के बहाने पहले तो शीतल से मनमाना फायदा उठाया और फिर अपना मतलब निकल जाने के बाद उसे गोली से उड़ा दिया। He should be hanged.
ये झूठ है।
सरासर झूठ है तुलसी, खून रजत बाबू ने नहीं, हमने किया है। ये देखिए, हमारे शरीर पर लगे खून के ये धब्बे पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि शीतलपुरी के कातिल हम हैं।
नहीं जज साहब, ये झूठ है। ये इल्जाम अपने सर पर लेके तुलसी मुझे बचाने की कोशिश कर रही है। इससे पूछिए, पूछिए इससे, वहां किए गए खून के धब्बे अब तक इसके कपड़ों पर ताजा कैसे हैं?
हर सवाल का जवाब हमारे पास है सरकार। मरने वाली का बयान तो आपने सुन लिया, लेकिन उस पर चलाई गई गोलियां जिस रिवॉल्वर से निकली थी
वो ये है।
भगवान की सौगंध सरकार, मालिक सिर्फ हमारी जान बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान करना चाहते हैं। और वो शीतलपुरी, उसका बदला भी मालिक से नहीं मालकिन से था। वो चाहती थी जो देवता उसका ना हो सका वो मालकिन को भी वापस ना मिल सके, इसलिए मरते मरते भी उसने झूठा बयान दिया। लेकिन सच तो यह है सरकार।
बस बस तुलसी बस, आगे एक लफ्ज भी नहीं बोलना।
तुम अपना बयान दे सकती हो तुलसी।
हम जो भी कहने जा रहे उसके लिए हमें माफ कर दीजिएगा मालकिन। हम जो भी कहेंगे सच कहेंगे। जज साहब, हमारी अम्मा के मरने के बाद जब मालकिन ने भी हमें ठुकरा दिया तो हमारे पास जीने की कोई वजह ही नहीं रही। जीते भी तो किसके लिए, किसके सहारे। इसलिए खुद को मिटाने के लिए हम नदी में कूद पड़े, लेकिन हमें मरने नहीं दिया गया।
हमने उसे बहुत समझाया, लेकिन वो तो अपना लाइफ देने के पीछे पड़ा है। जब ये हमारे से नहीं संभली तभी तो हम उसे आपके आश्रम में लेकर आए हैं। उसका नाम है तुलसी।
तुलसी?
आंटी।
क्यों री, सब तो बर्बाद हो गया, अब तुझे अपनी जान देकर क्या मिलेगा? बोल। आ तुझे दिखाऊं तूने मेरे मुक्ता का क्या हाल बनाया है। पागल कर दिया है उसे, पागल। चला।
तुम्हारा कोई कसूर नहीं रजत, कोई कसूर नहीं। दिन भर आंटी घर पर होती है ना, इसलिए मैं तुमसे बात नहीं कर पाती। लेकिन आज वो घर में नहीं है ना, तुम मेरी बात सुन लो प्लीज, मेरे दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। प्लीज सुन लो। रजत, तुम तो आखिरी क्षण तक मेरा इंतजार करते रहे। मुक्ता अपने अहंकार और रहम की लड़ाई में खत्म हो गई। रजत, मुझे माफ कर दो, प्लीज मुझे माफ कर दो।
आपकी कसम मालकिन, हम आपके पति को एक दिन जरूर वापस लाएंगे, चाहे इसके लिए हमें अपनी जान भी देनी पड़े।
परेशान मत हो मुक्ता, ये तेरा ही बच्चा है।
मेरा?
हाँ मुक्ता, भगवान ने तेरी दुआ सुन ली। इस बच्चे की मां इसे जन्म देते ही चल बसी। अचानक मेरे मन में एक ख्याल आया और मैंने रजत को तार कर दिया कि मुक्ता ने तेरे बेटे को जन्म दिया है। जवाब में उसका फोन आया। पूरे आधे घंटे तक तेरे और तेरे बेटे के बारे में पूछता रहा। उसकी आवाज से खुशी छलक रही थी। कहने लगा, मुक्ता से जाके कहना कि देखो हो गया ना करिश्मा।
तेरा लाख लाख शुक्र है भगवान, जो हमने सोचा था वो हो गया। मालकिन ने हमारे बच्चे को अपना लिया। शफी साहब।
तुम
हाँ साहब, हम वापस आ गए हैं।
किस लिए है? मेरी बर्बादी का मातम मनाने के लिए या मेरा मजाक उड़ाने के लिए?
ऐसा ना कहिए साहब, हम मानते हैं कि आपका गुस्सा एकदम सही है, इसीलिए तो हम यहाँ आए हैं आपसे माफी मांगने के लिए, विनती करने के लिए कि हम आपके लिए शो करने को तैयार हैं। हाँ साहब, रजत बाबू का एक एक कंपोजिशन हमें जबानी याद है। अगर आप चाहें तो हर आइटम अभी करके दिखा सकते हैं।
लेकिन तुमने बहुत देर कर दी, अब कुछ नहीं हो सकता।
जी?
मैं तो शहर के खतरनाक गुंडे को काम पर भी लगा चुका हूं।
कैसा काम साहब जी? क्यों साहब जी?
बदला लेने के लिए उन सब से जिन्होंने मेरा इतना भारी नुकसान करके मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, चाहे वो तुम हो, मुक्ता हो, शीतल हो या रजत।
बदला तो ठीक है साहब, लेकिन इससे आपका लाखों का नुकसान तो पूरा नहीं होगा। जरा सोचिए, क्या गोली से ज्यादा चांदी का जूता उनके मुंह पर मारना आपको पसंद नहीं आएगा?
मतलब?
साहब, अगर आपको बदला ही लेना है तो उसके लिए आपको अमेरिका जाकर उन लोगों से भी बढ़कर शो करने चाहिए, और इसके लिए हम तैयार हैं। हम आपके साथ हैं साहब, हम पर भरोसा रखिए।
तुम्हारी इस बात का सबूत?
लाइए साहब, कलम दीजिए और जहां चाहे हमसे दस्तखत ले लीजिए।
ठीक है, लेकिन कोई भी नई चाल चलने से पहले याद कर लेना।
हाँ।
जिस आदमी को मैंने ये काम सौंपा है, वो अब तक 10 खून कर चुका है।
हाँ।
10।
तरीका तरीका, दिल दो किसी को दिल लो किसी को। 1 2 3 4 मैं नाचूं तो तुम मेरे संग नाचो, यही तो है मतलब इस जिंदगी का। बाबा हरे का हमने जो सीखा वो सीखा दुनिया से सीखा, जीने का तरीका तरीका तरीका, दिल दो किसी को दिल किसी का। सबसे प्यारा है ये प्यार सुनो लोगों, ये प्यार सुनो लोगों, प्यार है जीवन का सिंगार सुनो लोगों, सिंगार सुनो लोगों। झीका पीका चीका हुरीका हुरीका, चांद जैसे रात के माथे का टीका, रे बाबा रेका हुरीका हुरीका रेका, हमने जो देखा वो देखा दुनिया से सीखा जीने का तरीका तरीका तरीका, दिल दो किसी को दिल लो किसी का।
मोहब्बत का, नाम मोहब्बत का। कभी करी करी कभी कभी करी कभी का दर्द सही दिल का रोग है जी का। ए बाबा का अरे का अरे करी का, हमने जो सीखा वो सीखा दुनिया से सीखा, हमने जो सीखा वो सीखा दुनिया से सीखा। जीने का तरीका तरीका तरीका, दिल दो किसी को दिल लो किसी को। 1 2 3 4 नाचो, मैं नाचो तुम नाचो, मेरे संग तुम नाचो, नाचो, यही तो है मतलब इस जिंदगी का। बाबा का अरे का अरे करी का, हमने जो सीखा वो सीखा दुनिया से सीखा। जीने का तरीका तरीका तरीका, दिल दो किसी को दिल लो किसी को।
Yes, come in.
ये क्या कर रही हो? गलती मेरी है, पहले बहुत शर्मिंदा हूं।
गलती तो हमारी थी, लेकिन आप इसकी सजा मालकिन को क्यों दे रहे हैं?
मालकिन?
आप समझते हैं हम यहाँ पैसे कमाने आए हैं, शोहरत कमाने आए हैं? नहीं साहब, हम आपसे ये पूछने आए हैं कि आप मालकिन को इस तरह क्यों सता रहे हैं? उन्होंने आपको कितनी चिट्ठियां लिखी, लेकिन आपने एक का भी जवाब नहीं दिया।
चिट्ठियां? कौन सी चिट्ठियां? मुझे तो कोई चिट्ठी नहीं मिली।
क्या इसका मतलब है चिट्ठियां आप तक पहुंची नहीं? हम समझ गए साहब, ये सब इस शीतल का ही काम है।
शीतल? शीतल क्यों करेगी इस तरह?
हाँ साहब, आपको छीनकर मालकिन से बदला लेना चाहती है।
बदला? किस बात का बदला?
आपको क्या पता साहब, यहाँ आने से पहले आपने शादी की सालगिरह पर जो पैकेट मालकिन को भेजा था, उसे देखते ही वो एयरपोर्ट दौड़ी चली गई थी, लेकिन जरा सी देर हो गई, आप नहीं मिले, लेकिन ये शीतल उन्हें मिल गई। गुस्से में मालकिन ने डाइवोर्स पेपर फाड़कर उसके मुंह पर दे मारे। बस साहब, इसीलिए अब शीतल उन्हें अलग अलग तरीके से परेशान कर रही है, कभी मालकिन के खत छुपाकर और कभी उन्हें जले कटे खत लिखकर। और साहब, अब तो बेचारी मालकिन पागल सी होती जा रही है।
पागल?
उसने तो वो गुनाह किया है साहब कि उसे भगवान भी माफ नहीं कर सकता। आपके बेटे के जन्म की खबर भी आप तक नहीं पहुंचने दी।
क्या कह रही हो? मेरा बेटा? नहीं,
ये सच है साहब, आप बाप बन गए हैं, प्यारे से बेटे के बाप। ये देखिए साहब, ये देखिए।
मेरा बेटा, मुक्ता मां बन गई और मैं बाप।
अब आप जल्दी से मालकिन के पास पहुंच जाइए। अब तक आंटी ने उन्हें यही कहकर बहलाया हुआ है कि बेटा होने की खबर सुनकर आपने आंटी से फोन पर खूब बातें की और ये भी कहा कि आप जल्दी से वहां पहुंच रहे हैं।
नहीं शीतल, नहीं, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तूने जो मेरा सुख छीना है, अब तुझे अपनी जान देकर कीमत चुकानी पड़ेगी।
ओ साहब ये।
तुम कहा करती थी ना कि मैं मुक्ता को भूल जाऊं, इसलिए कि डाइवोर्स के बाद एक मरे हुए रिश्ते को धोने से क्या फायदा। तुम यही कहा करती थी ना। तो बताओ भी क्या है, किसके खत है ये, किसके आंसू हैं ये, किसकी बेबसी, किसकी आय है ये? बोलो। खामोश क्यों? जवाब दो। तुम बोल भी क्या सकती हो? नंगे हाथों पकड़ा मुजरिम इसी तरह खामोश रहता है, लेकिन मैं भी अपनी मुक्ता के एक एक आंसू का बदला तुम्हारा खून बहा के लूंगा। बदतमीज! नहीं शीतल, नहीं, तुम जैसी गिरी हुई औरत मुझ पर गोली नहीं चला सकती। देख देख किस तरह तेरे हाथ कांप रहे हैं, क्योंकि इन्हीं गंदे हाथों से तूने मेरी जिंदगी का सबसे बेहतरीन लम्हा मुझसे चुराया, मेरे बाप बनने की खुशी मुझसे छुपाई।
बोल दो ये सब झूठ है।
बोल दो ये खत तुमने नहीं पढ़े, बोल।
हाँ पढ़े हैं, सब बार पढ़े हैं, लेकिन
लेकिन इसके बावजूद भी तुम मुझसे शादी करना चाहती थी, मुझे पाना चाहती थी।
हाँ पाना चाहती थी, लेकिन अब जब तुम मेरे नहीं हो सकते, मैं तुम्हें किसी का रहने नहीं दूंगी। जिस औरत ने मिसेस रजत होने का दावा करते हुए बार बार मेरी बेइज्जती की, मुझे नीचा दिखाया, आज तुम्हें खत्म करके मैं उससे अपना बदला लूंगी।
नहीं, मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूंगी। छोड़ दे मुझे।
ये तुमने क्या किया तुलसी?
फिर क्या करते साहब, अगर हम इसे ना मारते तो ये आपको खत्म कर देती है।
लेकिन अब
साहब अब वक्त बहुत कम है, आप जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलकर मालकिन के पास पहुंच जाइए।
तुम समझती हो कि मैं तुम्हें यहां छोड़कर चला जाऊंगा? चलो मेरे साथ।
नहीं साहब, हमारी फिक्र छोड़िए, हमारा काम तो पूरा हो गया, हम तो खुद ही अपने आप को पुलिस के हवाले कर देंगे।
नहीं तुलसी, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगी तो तुम्हारी मालकिन की कसम, मेरे बच्चे की कसम, मैं घर वापस नहीं जाऊंगा।
साहब।
मुक्ता, कोई प्यारी प्यारी सी ड्रेस ले आ मेरे राजा बेटे के लिए।
अरे आंटी, इतनी अच्छी तो रखी हुई है यहाँ।
नहीं, इससे अच्छी ले आ, बिल्कुल राजकुमार की तरह रख मेरे राजा बेटे को। क्या मालूम हमारे डैडी आ जाए हमें देखने के लिए।
कब तक बहलाती रहोगी आंटी? तुमसे फोन पर इनकी बात हुए भी कितने महीने गुजर गए। अगर इन्हें आना ही होता तो कब के आ चुके होते।
मुक्ता,
भगवान, तेरे इसी दरबार में मालकिन के लिए हमने जो मांगा था वो बात तूने पूरी कर दी। हम बहुत खुश हैं भगवान, इसके अलावा हमें कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं।
अच्छी तरह से देख लो, यही है वो लड़की जिसने मुझे कहीं का नहीं रखा। अब ये जिंदा नहीं बचनी चाहिए।
फिक्र नहीं सेठ, इस साली से तो अपन को भी पुराना हिसाब चुकाने को है।
हाँ, और मरने से पहले इसे बता देना कि जिसके पीछे इसने अपनी जवानी बिगाड़ ली है वो बहुत जल्द फांसी पर चढ़ने वाला है।
पहचाना अपन को? अपन बांके, तेरी बस्ती का किंग। याद आया? नहीं। <laughs> पर अपन को सब याद है। याद है कि तूने ही सारी बस्ती को भड़काकर अपन को जेल करवाया था। और यह भी याद है कि जब अपन को पुलिस उठा के ले जा रही थी, तू साली अपना मुंह छुपा के हंस रही थी।
अगर तुझे ये सब याद है शफी के भांड, तो ये भी याद होगा कि भरी बस्ती में हमने तुझे कैसे नीला पीला किया था।
उसी का बदला तो चुकाने के लिए तड़प रहा था जाने। <laughs> साला गला बड़ा खुश्क हो रहा है। चल मरने के पहले एक नेक काम तो करती जा, अपन का प्यास तो बुझा दे।
माँ का दूध पिया हो तो जरा हाथ लगा के तो देख।
<laughs> बड़ी सती सावित्री बन रही है <laughs> साली, सेकंड हैंड माल।
बाकी
अरे चुप, ज्यादा भोली बनने की कोशिश मत कर। सारी दुनिया को खबर है तूने किसके साथ मुंह काला किया और किसके साथ।
हम कहते हैं बकवास बंद कर वरना
मालूम था तू ऐसे ही कहेगी। तो देख तेरे आशिक की बीबी ने भरी अदालत में क्या बयान दिया। देख ले, देख ले, अच्छी तरह देख ले।
अब तो जिंदा नहीं बचेगा। साले हमारी इज्जत लेगा। आजा, बताता है तुझे कौन किसकी इज्जत लेता है, हरामी। आजा।
मेरी रानी, मेरी प्यास और भी बढ़ गई। अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
ये सब सुनने के बाद तो आपको विश्वास हो गया होगा जज साहब कि रजत बाबू बेकसूर है, खूनी हम हैं। हमारे ये हाथ एक नहीं दो दो खूनों से रंगे हुए हैं। ये हाथ जिसकी उंगली पकड़कर अम्मा ने कभी चलना सिखाया था, मालकिन ने हमें पढ़ना लिखना सिखाया और मालिक ने नाचना सिखाया, लेकिन हमने इन्हें बदले में क्या दिया? अम्मा की जान ली, मालकिन को बेघर कर दिया और मालिक को इस कटहरे तक पहुंचा दिया। जज साहब, हमारी इतनी सी प्रार्थना सुन लीजिए, हमारी मालकिन का सुहाग उन्हें लौटा दीजिए। एक मासूम बच्चे का बाप उससे लौटा दीजिए, लौटा दीजिए। मालकिन, हमारा कसूर माफी के लायक तो नहीं, फिर भी हो सके तो हमें माफ कर दीजिएगा। हमने कसम खाई थी कि आपकी मां बनने की खुशी में कभी जहर नहीं खोलेंगे, ये होठ कभी नहीं खोलेंगे, लेकिन मालिक की जान बचाने के लिए हमें ये कसम भी तोड़नी पड़ी। हम बहुत मजबूर हो गए थे मालकिन, हम बहुत मजबूर हो गए थे, हम बहुत मजबूर हो गए थे। आप भी हमें माफ कर दीजिए मालिक, हमें माफ कर दीजिए। जज साहब, हमारे जैसे गुनहगार और खतरनाक मुजरिम को एक बार नहीं सात सात बार फांसी पर लटका दिया जाए तो वो भी कम है। पाप के बोझ से हमारा दम घुटा जा रहा है। हमें मुक्ति दिलवाइए जज साहब, भगवान के लिए हमें फांसी की सजा।
अरे पगली, तूने खुद को मिटाकर मुझे वो nazrana दिया है जिससे इतनी दूर जाकर भी तू हमेशा मेरे पास रहेगी। अपने बेटे के रूप में हमेशा मेरे सीने से लगी रहेगी, हमेशा। तुलसी, तूने कहा था ना कि अगर भगवान ने मेरी गोद भर दी तो ये कंगन पहनेगी। हाँ, पहन ले कंगन, पहन ले कंगन।
अपनी यादों का दे के nazrana, जिनके मरने पे लोग रोते हैं, वो बड़े खुश नसीब होते हैं।